दिल्ली की कॉलिज की समाशास्त की किताब में दहेच के गुण बताए गए हैं ऐसा गुण जो शर्मनाक है इसमें लिखा है कि दहेच की वज़ा से बसूरत लड़कियों की भी शादी हो जाती है बताएंगे इसकी पूरी कहानी लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें पुस्तक के प्रकाशक है JP Brothers किताब का नाम है Socialogy for Nurses पुस्तक के पेज नंबर 122 में दहेच के गुणों का उलेक है बुक के कवर पेज पर इसे Indian Nursing Council किस लेबस के अनुसाल लिखा होना बताया गया है लेकिन INC ने इससे अपना पला ज़ाड लिया है INC ने अधिकारिक बयान में कहा है कि ये बात संग्यान में आई है कि sociology for nurses के कुछ लेखक INC के नाम का इस्तमाल करके अपनी किताब निकाल रहे है INC ऐसे किसी भी content की निंदा करता है जो कानून का उलंगन करता हो यह भी साफ किया जाता है कि INC विभिन नर्सिंग कारेकर्मों के लिए सिर्फ उन्ही स्लेबस को प्रस्तावित करता है जो उसकी website पर है आए अब जानते हैं कि किताब में लिखा क्या हुआ है इसमें चार point है जिसमें से पहला point है कि दहेज नए घराने की स्थापना में साहयक होता है हमारे भारत के के हिस्सों में चारपाई, गदे, टेलिविजन, पंखा, फ्रिज, बरतन, कपड़े यहां तक कि वाहन जैसे घरेलू सामान देने की प्रथा दहेज के रूप में पाए जाती है दूसरा point है दहेज के रूप में लड़की को पैत्रिक संपत्ती का हिस्सा मिलता है इसमें तीसरा point है कि दहेज के बोच के कारण के माता पिता ने अपनी लड़कियों को पढ़ाना शुरू कर दिया है जब लड़कियां शिक्षित होंगी या नौकरी करेंगी तो दहेज की मांग कम होगी इस प्रकार यह एक अप्रत्यक्ष लाब है चौथा point जिस पर विवाद है वो है बसूरत लड़कियों की शादी ठीक ठाक दहेज के साथ अच्छे या बसूरत दिखने वाले लड़कों के साथ की जा सकती है अब यह बात जब जनता के बीच पहुँची और किताब के खिलाब बहतरीन प्रतिकिर्याय आने लगी तो प्रकाशक ने दी सफाई किताब के प्रकाशक जेपी ब्रदर्स ने कहा हमने पुस्तक को बाजार से वापस मंगा लिया है पांच दश्कों से अधिक समय से चिकित्स समुदाई की सेवा कर रहे हैं भविश्य में ऐसी घटनाओं से बचने के लिए गंभीरता से काम करें खेर इस सब पर आपके क्या विचार हैं आप मुझे कॉमेंट कर बता सकते हैं इसके साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरा काम पसंद आता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं